आपको बताएं कि भाजपा CEC की बैठक से एक नया फॉर्मूला निकला है दरसल नेता नारा नीती की थीम पर केलरीय चुनाव समिती की बैठक हुई जानकार सूत्रों के हवाले से खबर ये है कि बैठक में राजसान में चुनाव समिकरन और वर्तमान इस्थी पर विशलेशन हुआ है प्रभारे अरुन सिंग और प्रदेशा अद्रेक शुसीपी जोशी ने तमाम मुद्दों पर विशलेशन किया है और वही सीसी के शुष नितरत ने भी राजसान पर विस्तार से हर मुद्दे पर मंथन किया है और फिर टिकट वितरन पर फाइनल डिसकेशन के बाद 49 नामों पर मोहड लग गई है लेकिन 49 नामों पर जो मोहड लगी है तो देखना ही होगा कि ये जिन नामों पर मोहड लगी है उन नामों की सूची कब तक आपाती है लेकिन नेता नारा नीती की थीम पर मन्थन हुआ है जानकार सूत्रिय बता रहे हमारे भाजबा प्रतियाश्यों की पहली लिस्ट को लेकर अब असमंजस है इसी बीच कल 49 सीटों पर मोहर लगी है प्रदान मंतरी की जो तस्वीरे अंदर से सामने आई थी उनकी हाथों में ब कई नामों का पैनल उसमें नजर आए क्योंकि एक नहीं दो नहीं बलकि तीन तिन नाम उसमें नजर आए उन पैनल में से ही छाटना था कि आखिर कौनसा जिताओं उम्मिदवार है मजबूत वो हुमिदवार है जिसको फाइनल किया जाए जानकार हमारी यह है कि 49 सीटों प बारा भाजपा अलाकमान को सलह दिया जाने की चर्चा है एक दूसरे सुत्र के अनुसार पदानमंतरी की दो और पांच अक्टुबर की यात्रा के बाद किसी भी दिन जारी हो सकती है लिस्ट ताकि इन दोनों यात्राओं के दौरान टिकेट वितरण को लेकर तत्यार्शियो में नहीं मचे कोई खलबली तो देखे हारंग की प्रतियाशियों में खलबली तो मची हुई है वो इसलिए कि जो जहां से दावेदारी कर रहा है क्या उससे वहां से टिकेट मिल रहा है किसका टिकेट कट रहा है और क्या वाकई में सांसदों को विदान सबा चुनाव लडाय जाए जाएगा मद्दप्रदेश की तर्स पर भाजपर प्रतियाशियों की पहली सूची का काउंट डाउन जो है वो जारी हो चुका है सीसी की बाटक में 49 सीटों पर महड लग चुकी है बाटक के बाद अलग लग लोगों के अलग लग अनुमान है एक तरफ कहलिया आज लिस्ट जारी होने की चाचा जोरो पर है तो वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग कर रहे है लिस्ट 5 के बाद जारी होने का दावा और इसका कारण बता रहे प्रधानमंत्री मोधी की राजिस्थान यात्रा को आज प्रधानमंत्री मोधी है चितौरगर दोरे पर वही 5 अक्टुबर को है मोधी का संभावित जोदपूर का दोरा भी ऐसे में लोग संभावित रियक्शन के चलते 5 अक्टूबर के बाद ही लिस्ट जारी होने का दावा कर रहे हैं लेकिन दावों में कितना दम है ये तो आने वाला समय बताएगा क्योंकि क्रत्याशियों की सूची के काउंट डाउन की बात की जाए तो वो तो शुरू हो चुका है क्योंकि CEC की बाठक हो चुकी है और CEC की बाठक में 49 सीटों पर मोहड लगाई जा चुकी है लेकिन कौन-कौन से 49 सीटे वो होंगी कौन सी कैटिगरी की सीटे होंगी और कब तक ये सूची जारी होने वाली है क्या अभी भी कुछ सीटों पर मन्थन बाकी रह गया है या फिस सब कुछ पहली सूची के लिए फिक्स हो चुका है, मोहड लग चुकी है ये देखना बाकी है लेकिन फिलाल कुछ लोग अलग अनुमान लगा रहे हैं कुछ लोग अलग अनुमान लगा रहे हैं क्योंकि कुछ निताओं का ये अनुमान है ये कहना था कि शादपक्ष के बाद ये सूची पहली आने चाहिए तो आला कमान की तरफ से कह दिया गया चलिए देखते हैं लेकिन सवाल यह है कि अब आगे कब तक पहनी सूची सामने आ पाती है क्योंकि प्रधान मंत्री का संभावित 5 अक्टुबर को जोधपूर का दौरा भी है